हेलो एवरीवन, अगर आप PYQ देख के इस वीडियो पे आए हैं तो definitely you are at right place, because हम यहाँ पे करंट अफेयर को PYQ से रिलेट करके पढ़ते हैं, राइट? जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों देखो, हम यहाँ पे वही करंट अफेयर से डील करते हैं जो कि 90% चांस है आपके CDS या CAPF या फिर NDA exam में आने के, राइट? अगर आप करंट अफेयर ONLYAIMERS से पढ़ रहे हैं तो ऐसे आपको एक अलग से नोटबुक तैयार करनी है, उसमें आपको अलग-अलग सेक्शन को डिवाइड कर लेना है। जैसे कि डिफेंस का सेक्शन अलग होगा, अवार्ड्स का अलग होगा, इंटरनेशनल न्यूज़ की अलग होगा, राइट, स्पोर्ट्स का अलग होगा। तो इससे आपकी खुद की एक मैगजीन रेडी हो जाएगी आपके एग्जाम से पहले, राइट? लेकिन देखो, आपको करंट अफेयर को नोट डाउन कैसे करना है। समझो ये आपका एक पेज है, राइट? आपको इस पेज को बीच में डिवाइड करना है एंड जो भी न्यूज़ मैं आपको बता रहा हूँ उसे आपको एकदम शॉर्ट में लिखना है। इस तरह आप एक पेज पे मैक्सिमम न्यूज़ को कवर कर पाएंगे, राइट? तो रिवीजन के टाइम पे आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। क्या सर ये चीज़ें जो आप बता रहे हो ये बेनिफिट है? तो आप इस कमेंट को पढ़ सकते हो एंड देख सकते हो कि ये बेनिफिट है कि नहीं, राइट? ओके, सो अब हम हमारी फर्स्ट न्यूज़ देखते हैं। BRICS summit in 2024 under Russia, right? किसके अंडर हो रहा है? रशिया के अंडर हो रहा है। चाहे आपका CSC का एग्जाम हो, CDS का हो या फिर CSC का या फिर CAPF का एग्जाम हो, यूपीएससी आपसे ब्रिक्स के ऊपर क्वेश्चन पूछता है, राइट? देखो अब यूपीएससी यहाँ से स्टेटमेंट वाइज भी क्वेश्चन पूछता है, तो सिर्फ आपको इतना नहीं पता होना चाहिए कि ब्रिक्स का जो सबमिट हो रहा है 2024 में ये कहाँ रशिया के अंडर हो रहा है। तो हम ब्रिक्स के बारे में कुछ चीज़ें इन डिटेल भी देखते हैं, लेकिन उससे पहले आप ये देखिए, जो आपका फर्स्ट सबमिट हुआ था ब्रिक्स का वॉज हेल्ड इन कहाँ पे? रशिया में हुआ था इन 2009 में, राइट? तो ये पॉइंट है, आप प्लीज इसे नोट डाउन कर लीजिएगा अपने नोट्स में। एंड देखो CDS में क्या क्वेश्चन पूछा था, which one of the following best describe BRICS, इसका आंसर सी आ जाएगा, a group of 5 major emerging economic. Okay, तो आप ये दो पॉइंट्स को अपने नोट में एड ऑन कर लेंगे, राइट? तो चलिए अब हम कुछ चीजें ब्रिक्स के बारे में देखते हैं। देखो ओरिजिनली जो ब्रिक कंट्री थी इसमें ब्राजील, रशिया एंड चाइना ही थे, राइट? लेकिन जब 2010 में साउथ अफ्रीका की एंट्री होती है कहाँ, ब्रिक में, तो फिर ये ब्रिक्स बन जाता है, like Brazil, Russia, India, China and South Africa. कब? 2010 में ये मेंबर बना था इसका। ओके, तो ये चीजें कुछ आप ध्यान रखिएगा क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट?
सो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी, देखो Maharashtra Pench tiger reserve achieve किया है क्या India first dark sky park. Note down कर लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी पूछ सकता है। तो आप यहाँ से तीन चीज़ याद रखिएगा, पेंच टाइगर रिजर्व का है, महाराष्ट्र स्टेट में है, एंड इसने अचीव किया है India first dark sky park. And देखिए ये ऐसा फिफ्थ इन एशिया में, लाइक ये पांचवा ऐसा पार्क है हमारे एशिया में। ओके, अब आप पूछेंगे सर ये डार्क स्काई पार्क होता क्या है? तो देखो, a dark sky park is an area surrounding a park और observatory which restrict artificial light pollution. देखिए ऐसा होता है अगर आप अर्बन एरिया में रहते हैं तो आप देख सकते हैं वहाँ पे जो आर्टिफिशियल लाइट पॉल्यूशन कितना ज़्यादा होता है। लाइक वहाँ पे रोड लाइट होगी, कार की लाइट्स होती होगी, राइट। तो इससे जो एस्ट्रोनॉमी होता है उसकी स्टडी हम वहाँ पे अच्छे से नहीं कर पाते हैं, लेकिन ऐसे पार्क में ये चीज़ों को अच्छे से प्रमोट किया जा सकता है। वहाँ पे लाइक हम स्टार की स्टडी कर पाते हैं, मून की स्टडी कर पाते हैं, राइट। ओके, अब अब देखिए टाइगर रिजर्व, यूपीएससी यहाँ से दो तरीके से क्वेश्चन पूछता है आपसे। कैसे? एक तो यूपीएससी आपको टाइगर रिजर्व दे देगा एंड पूछेगा कौन से स्टेट में लोकेटेड है, एंड यूपीएससी आपसे अरेंज करने देता है, arrange the following tiger reserve of India from north to south. अब देखो सिर्फ ये टाइगर रिजर्व की बात आप मत सोचना, ऐसे आपको यूपीएससी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दे सकता है। एंड इवन अगर आपने PYQ को एनालाइज किया है तो आपको समझ में आएगा यूपीएससी ऑलरेडी पोर्ट्स पे ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि नॉर्थ टू साउथ इसे लोकेट कीजिए। तो अगर आप मैपिंग पे ध्यान दे रहे हैं एंड टाइगर रिजर्व हो गया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, ये सब चीज़ों को देख रहे हैं तो नॉर्थ टू साउथ भी देख लिया करिए। ओके, तो ऐसे भी यूपीएससी आपसे आगे क्वेश्चन पूछ सकता है। ओके, इंद्रावती टाइगर रिजर्व कौन से स्टेट से कनेक्टेड है? तो ये आपका छत्तीसगढ़ से कनेक्टेड है, राइट। एंड पेरियार टाइगर जो रिजर्व है वो कौन से स्टेट से कनेक्टेड है? वो आपका केरला से है। एंड सिमलीपाल टाइगर रिजर्व कौन से स्टेट से कनेक्टेड है? ये आपका उड़ीसा से है। एंड जो बंदीपुर टाइगर रिजर्व है वो कर्नाटका से कनेक्टेड है। तो इसका आंसर आपका सी आ जाएगा। ओके, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। देखो ऐसा नहीं है कि आपको सारे के सारे टाइगर रिजर्व पढ़ने हैं, आपको सिर्फ वही पढ़ना है जो न्यूज़ में बहुत ज़्यादा मेंशन है, जैसे कि पेंच टाइगर रिजर्व हो गया, उसके बाद सिमलीपाल टाइगर रिजर्व हो गया, राइट। तो अगर वो टाइगर रिजर्व हो गया, पोर्ट हो गया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई, कुछ भी चीज़ें हैं जो कि बार बार न्यूज़ पे रिपीट हो रही है, तो वो चीज़ें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, राइट। एंड अगर यूपीएससी आपसे पूछता है world first black tiger safari कौन से स्टेट से कनेक्टेड है, तो याद रखना उड़ीसा से। ओके, एंड अभी हमने देखा उड़ीसा में कौन सा टाइगर रिजर्व है, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है। ओके।
सो नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं हमारी। ISRO successfully launch P S L V C fifty eight XPoSat mission. देखो जो पी एस एल वी है इस पे ऑलरेडी यूपीएससी ने सी एस सी 2018 में क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हम इन डिटेल इसे देखते हैं ये है क्या, राइट। तो देखो जो ISRO polar satellite launch vehicle C fifty eight successfully launch XPoSat. देखो सबसे पहला यूपीएससी आपसे यही क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो एक्सपोसेट मिशन है वो कहाँ से लॉन्च हुआ है, तो याद रखना P S L V C fifty eight से ये लॉन्च हुआ है। आपको ऑप्शन में पी एस एल वी दे देगा, जी एस एल वी दे देगा, आप यहाँ से देख सकते हैं, यहीं से दो ऑप्शन आपके लिए क्रिएट हो जाते हैं, राइट। तो आप याद रखिएगा कहाँ से लॉन्च हुआ है, पी एस एल वी से ही लॉन्च हुआ है XPoSat, x ray polarimeter satellite, okay. And देखो ये लॉन्च होने के बाद India become the second country after the US to send an observatory dedicated to study astronomical source like black hole and neutron star, right. अब देखो ये जो एक्सपोसेट मिशन है इसमें क्या होगा, ये मिशन में जो एस्ट्रोनॉमिकल सोर्स होते हैं like black hole and neutron star की स्टडी की जाएगी, okay. XPoSat is the first dedicated scientific satellite from ISRO design to investigate the polarization of intense X-ray source in space. देखो जो आपका ब्लैक होल हो गया, न्यूट्रॉन स्टार हो गया, वहां से जो भी एक्सरे एमिशन होता है उसको स्टडी करने के लिए ये पहला इंडिया में एक्सपोसेट मिशन है, ऐसा फर्स्ट डेडिकेटेड मिशन है, राइट। तो आप ये पॉइंट्स को याद रखिएगा, ओके। एंड देखो जो पी एस एल वी होता है launch the satellite useful for earth resource monitoring, whereas G S L V are design mainly to launch communication satellite. जो पी एस एल वी है वो अर्थ रिसोर्स मॉनिटरिंग से कनेक्ट करता है एंड जो एस एल वी है वो कम्युनिकेशन सैटेलाइट से कनेक्ट करता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप प्लीज इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, ओके। तो देखो यूपीएससी आपसे कुछ टर्म्स पूछता है जो कि न्यूज़ में मेंशन रहते हैं, राइट। तो आपका एक टर्म था जो कि न्यूज़ में मेंशन था, थोड़ा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, right. DRDO launch rifle Ugram for Indian army, right. तो यूपीएससी पहला पॉइंट आपसे क्या पूछ सकता है, यूपीएससी आपसे पूछेगा रिसेंटली जो टर्म उग्रम न्यूज में मेंशन था वो क्या था, तो याद रखना वो एक राइफल था, ओके। सेकंड पॉइंट ये कि इसको किसने लॉन्च किया है, इसको आपके डीआरडीओ ने लॉन्च किया है, राइट। एंड जो इसका रेंज कितना है, तो याद रखना 500 मीटर है एंड इसका वेट लेस देन 4 केजी, ओके। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। एंड अभी हम आगे और भी टर्म्स को देखेंगे, टेंशन मत लेना आप, ओके।
Svamitva scheme awarded the best innovation award, right. अब देखो पहले हम झारखंड पीसीएस 2022 में ही आपका स्वामित्व स्कीम में क्वेश्चन आया हुआ था, राइट। पहले हम इसे सॉल्व करते हैं, फिर हम कुछ चीज़ें और इन डिटेल देखेंगे। तो देखो पहला पॉइंट क्या है, जो स्वामित्व स्कीम है it is launch by the ministry of house and urban, तो ये गलत हो जाता है। क्यों? ये स्कीम को किसने लॉन्च किया है? मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने किया है। ओके, पहला पॉइंट आपका। Second, it is central sponsored scheme. अब देखो क्या लगता है, ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है? ऐसा नहीं है, ये क्या है, ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। अब देखो यहाँ पे ना कैच है, यूपीएससी आपको यहीं पे ट्विस्ट एंड टर्न्स दे सकता है। कैसे? जो स्पॉन्सर्ड एंड सेक्टर एक मेजर डिफरेंस क्रिएट करती है। कैसे? देखो जो सेंटर सेक्टर स्कीम है are 100% funded by the union government and implemented by the central government. Okay, and जो आपका सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है उसका कुछ परसेंट बोरो किया जाता है स्टेट से एंड इंप्लीमेंट कौन करता है? By the state government, right. तो जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है उसको 100% कौन फंड करता है? गवर्नमेंट करता है। तो ये जो स्कीम है स्वामित्व स्कीम है, इस ये क्या ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ना कि क्या स्पॉन्सर्ड स्कीम है, राइट। तो आपका ये गलत हो जाएगा। एंड इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है आपका survey of village and mapping with improvise technology in an village area. अब देखो जो इम्प्रोवाइज टेक्नोलॉजी, इसका मतलब क्या, यहाँ पे ड्रोन से नॉन यूज होता है। ओके, तो देखो 1 एंड 2 तो गलत हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं, तो इसका ऑप्शन आपका सी आ जाएगा, राइट। एंड देखो ये स्कीम का जो पायलट फेज था वो आपका लॉन्च हुआ था 2020 में and, uh, it was launch by prime minister Narendra Modi at the national level on 24 April 2021, right. तो ये स्कीम इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, सो नेक्स्ट न्यूज है हमारी Jal Jeevan mission achieve 30 C R rural household tap connection. Okay, देखो जो आपका एग्जाम होता है ईएससी का, इसे यूपीएससी कंडक्ट करता है, तो जल जीवन मिशन पे ही 2023 में ही क्वेश्चन आया हुआ है, तो यूपीएससी पूछ सकता है, राइट। तो ये जो मिशन है लॉन्च कब हुआ था? ये लॉन्च हुआ था आपका 2019 में लॉन्च हुआ था, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति इन 2019। ओके, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका ये है, the aim, the aim is to provide safe and adequate drinking water through individual household tap connection by 2024।
देखो, इस मिशन के थ्रू एम क्या है? प्रोवाइड करना safe and adequate drinking water tap connection by 2024 तक, मतलब इसी साल तक, राइट। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है ये मिशन आपके लिए, ओके। तो नोट डाउन कर लीजिएगा। And, and the goal is to have Har Ghar Jal, every house in the village is to be provided with a functional tap connection, okay. तो ये कुछ पॉइंट्स आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। एंड दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, ओके। एंड अगर आपको MCQ and PYQ को अटेम्प्ट करना है तो आप हमारे चैनल ONLYAIMERS को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे, ओके। एंड देखो, ये हमारा पेड Telegram ग्रुप है जहाँ पे टारगेट वाइज अप्रोच होता है, चैप्टर वाइज MCQ, PYQ, उसके एनालिसिस, इवन हम करंट अफेयर भी करते हैं। करंटली जो रिवीजन बैच है CDS के लिए, आपका जो CDS 1 2024 का एग्जाम होने वाला है अप्रैल में, उसके लिए रिवीजन बैच भी स्टार्ट हो गया है, राइट। तो जिस किसी को भी ज्वाइन कर सकता है वो कर लीजिएगा, ओके। तो देखो नेक्स्ट न्यूज मिसाइल। देखो दोस्तों, यूपीएससी मिसाइल पे किस टाइप के क्वेश्चन पूछता है पहले हम वो देखते हैं। मैं, मैंने पहले की भी वीडियो से अपने बोला है और अभी भी बोल रहा हूँ, कोई भी कंट्री से अगर हम इंपोर्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं मिसाइल को, तो वो आपको पता होनी चाहिए। सेकेंड थिंग, उसकी रेंज कितनी है, वो मिसाइल की रेंज कितनी है वो भी पता होना चाहिए आपको। वो सरफेस टू एयर मिसाइल है, एयर टू एयर मिसाइल है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। एंड इवन कुछ आपको स्टेटमेंट वाइज भी उसके बारे में पता होना चाहिए, ओके। तो देखो आप अस्त्र मिसाइल, देखो ये हम पढ़ क्यों रहे हैं, पहली बात तो ये न्यूज़ में थी इसलिए पढ़ रहे हैं। सेकंड, जो आपका CDS 2018 में एग्जाम हुआ था उसके ऑप्शन में ये अस्त्र मिसाइल के बारे में पूछा था, राइट। एंड जो आकाश एंड निर्भय मिसाइल है, हमने इसे दिसंबर मंथ के करंट अफेयर में डील किया हुआ है, लाइक पढ़ा हुआ है, ओके। तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, ओके। देखो Astra, it is an indigenous B V R air to air missile है। पहला पॉइंट, ये कैसी मिसाइल है, एयर टू एयर मिसाइल है, राइट। इसे डेवलप किसने किया है, इसे डेवलप डीआरडीओ ने किया है, राइट। तो ये दो पॉइंट को आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ओके। देखो आकाश एनजी मिसाइल भी आपकी न्यूज में थी, तो इसके बारे में भी हम इन डिटेल पढ़ते हैं। देखो एनजी का फुल फॉर्म क्या है, new generation Akash missile, okay. तो ये मिसाइल कैसी है, ये missile medium range surface to air missile है, right, that can engage multi target from multiple direction, okay. And इसमें एक सपोर्टेड रेडार है, उसका नाम क्या है, राजेंद्र है।
एंड आप ये देखिए it can fly to Mach 2.5, important point. And देखो ये टारगेट अराउंड 60 किलोमीटर तक हिट करता है। एंड देखो इस मिसाइल की 90% किलिंग प्रोबेबिलिटी है, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, प्लीज आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। स्टेटमेंट वाइज यूपीएससी आपके CDS या CAPF 2024 एग्जाम में पूछ सकता है, राइट। तो देखो नेटो यूपीएससी यहाँ से स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन भी पूछता है, राइट। तो हम इसे इन डिटेल पढ़ेंगे बिकॉज CDS या हो या फिर CAPF हो, यूपीएससी आपके एग्जाम में पूछता है, राइट। तो देखो जो स्वीडन है इसने ऑफिशियली ज्वाइन किया है नेटो को as a thirty second member, okay. तो चलिए हम इन डिटेल नेटो को स्टडी करते हैं। Sweden officially join NATO. Sweden क्या बन गया है? थर्टी सेकेंड मेंबर बन गया है नेटो का, right. Sweden become NATO member on Thursday seventh March 2024। अगर मैं आपसे पूछूँ थर्टी फर्स्ट मेंबर कौन बना था नेटो का, तो याद रखना आपका फिनलैंड बना था, राइट। एंड जो नेटो है ये कौन सी ट्रीटी की वजह से आया था? वॉशिंगटन ट्रीटी ऑन अप्रैल 4 1949 में ये फॉर्म हुआ था, ओके। अगर यूपीएससी पूछता है आपसे इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो याद रखना नेटो का हेडक्वार्टर बेल्जियम में है, राइट। अब ये पॉइंट को अच्छे से सुनना आप, यूपीएससी पूछ सकता है नेटो का आर्टिकल 5 क्या बोलता है, right. Attack against one ally is an attack against all, right. अब देखो थर्टी, वेट मैं आपको बताता हूं। देखो नेटो में अभी तक 32 मेंबर है या फिर कंट्रीज है, राइट। तो आर्टिकल 5 क्या बोलता है, इन 32 कंट्रीज में से कोई भी एक कंट्री पे अगर कोई भी कंट्री वॉर डिक्लेयर करती है या फिर उस पर हमला करती है, तो इनडायरेक्टली वो जो कंट्री हमला कर रही है वो 32 कंट्रीज पे हमला कर रही है, राइट। तो ये आर्टिकल 5 बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तभी तो जो स्वीडन एंड फिनलैंड है ये शेयर करते हैं बाउंड्री किससे, रशिया आपका यहाँ पे है, यहाँ आपका फिनलैंड है एंड यहाँ पे आपका स्वीडन है, राइट। तो बहुत ज़्यादा बॉर्डर शेयर होता है रशिया से फिनलैंड का, ओके। तो कभी भी रशिया इजीली इस पे वॉर डिक्लेयर कर सकता था, इसीलिए फिनलैंड पहले नेटो को अप्रोच किया कि हमें भी ज्वाइन करना है। उसके बाद स्वीडन ने भी आपका सेवेंथ मार्च को ज्वाइन कर लिया नेटो, राइट। तो ये कुछ पॉइंट्स है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा।
तो नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं हम। India is now a part of world's largest radio telescope project S K A O right अब देखो ये एस के ए ओ का फुल फॉर्म क्या है? Square kilometre array observatory okay ये क्या, ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है एंड इसका एम क्या है? To build and operate cutting edge radio telescope okay and इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर आपका यूके में है राइट एंड ये ग्रेविटेशनल वेव को भी स्टडी करता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा ओके तो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2024 देखो, इसी इंडेक्स पे यूपीएससी ने 2024 में ही आपके सीएसई एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ CDS या फिर CAPF 2024 के एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन आपको इंडेक्स से देखने मिलेगा, वो कोई भी हो सकता है, राइट? तो इंडेक्स थीम को अच्छे से आप कवर कर लीजिएगा अपने एग्ज़ाम से पहले, राइट? तो देखो इंडिया की रैंक कितनी है? इंडिया की रैंक है 85 है, राइट? फ़र्स्ट पोजीशन किसने लिया है? French, Germany, Italy, Japan, Singapore, Spain ने लिया है। सेकंड किसने लिया है? फिनलैंड लिया है, नीदरलैंड ने लिया है, साउथ कोरिया, स्वीडन ने लिया है, राइट? यूपीएससी आपसे सेकंड पोजीशन पूछता है या फिर पूछता है कि वर्ल्ड मोस्ट पावरफुल जो पासपोर्ट है ये कौन सी कंट्री ने होल्ड किया है, राइट? तो आप इसे अच्छे से देख लीजिएगा, ओके? तो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी ग्लोबल फायर पावर रैंकिंग। देखो फायर पावर देखते ही आप इसे फायर डिपार्टमेंट से मत समझ लीजिए समझ लीजिएगा, okay? India has fourth strongest military in the world, right? तो याद रखना इंडिया के पास फोर्थ स्ट्रॉन्गेस्ट मिलिट्री है, ओके? यूपीएससी ने आपकी ईपीएफओ 2021 में ही इस पे क्वेश्चन पूछा हुआ है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स पे, ओके? एंड देखो फ़र्स्ट पे कौन आता है? फ़र्स्ट पे आपका यूके आता है, सेकंड पे आपका आता है रशिया आता है, थर्ड पे चाइना आता है एंड फोर्थ पे कौन आता है? आपका इंडिया आता है, राइट? तो आप इसे देख लीजिएगा। तो नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं हम, वेटलैंड सिटी एक्रेडिएशन, राइट? देखो इंडिया की थ्री जो सिटी है वो नॉमिनेट हुई है किसके लिए? वेटलैंड सिटी एक्रेडिएशन स्कीम के लिए, okay? Indore, Bhopal and Udaipur, right? ये इनिशिएट कब हुआ था? कोप ट्वेल्व में हुआ था 2015 में। एंड ये जो स्कीम है।
वैलिड रहता है फॉर सिक्स ईयर ओके तो ये कुछ पॉइंट्स है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा ओके तो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी यूपीएससी ने आपके सीडीएस 2023 में ही आपसे पद्म विभूषण पद्म भूषण अवार्ड 2023 में पे क्वेश्चन पूछा है राइट तो हम 2024 का इन डिटेल पढ़ते हैं। एक अवार्ड होता है आपका पद्म विभूषण, एक होता है पद्म भूषण, एक होता है पद्म श्री अवार्ड, ओके? चलिए हम देखते हैं। देखिए, the Padma award are one of the highest civilian honour of India announce annually on the eve of Republic Day, okay? ये क्या है? Padma award one of the highest civilian honour है एंड ये कब दिया जाता है? एनुअली दिया जाता है on the eve of Republic Day, okay? And ये थ्री कैटेगरी में दिया जाता है, Padma Vibhushan for exceptional and distinguished service के लिए, उसके बाद पद्म भूषण में दिया जाता है, क्यों? For distinguished service of a high order. जो थर्ड है आपका पद्मश्री, ये दिया जाता है फॉर डिस्टिंग्विश्ड सर्विस के लिए, ओके? एंड ये award instituted in the year 1954, okay? तो आप ये डेट को याद रखिएगा। अब देखो जो पद्म विभूषण है ये पाँच लोगों को दिया गया है एंड पाँचों का आपको पता होना चाहिए ये किस फील्ड में दिया गया है एंड किस स्टेट से ये कनेक्ट करते हैं, ओके? तो आप ये पाँचों के बारे में पढ़ लीजिएगा, ओके? एंड देखो जो पद्म पद्म भूषण है ये 17 मेंबर्स को दिया गया है, राइट? इसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए टेंथ नंबर पे श्री योंग ल्यू है। ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके CAPF CDS एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों? क्योंकि देखो ये एक अकेले फॉरेनर है। आपको अगर आप पद्म भूषण देखेंगे तो यहाँ पे सारे के सारे आपको इंडियन ही मिलेंगे, राइट? ये एक लौते फॉरेनर है, राइट? तो ये कौन से फील्ड से कनेक्ट करते हैं? ट्रेड एंड इंडस्ट्री से कनेक्ट करते हैं, राइट? तो आप ये तो याद रखिएगा एंड बाकी से जैसे सिक्स्थ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, ये सबसे एक बार गो थ्रू हो जाइएगा, ओके? देखो जो पद्मश्री होता है ना, ये 110 मेंबर को दिया गया है, तो इतने सारे तो आप पढ़ नहीं पाओगे। यूपीएससी भी आपसे पद्म विभूषण एंड पद्म भूषण पे ही पूछता है। अगर आप इतना ही पढ़ते हो ना तो आप एलिमिनेशन मेथड यूज करके अगर एग्जाम में पूछता है यूपीएससी क्वेश्चन, आप इजीली आंसर तक पहुँच जाओगे, ओके? तो देखो अलायंस, यूपीएससी आपसे अलायंस पे क्वेश्चन पूछता है, राइट?
India launch alliance for global good gender equity and equality, right. तो इसके बारे में कुछ चीज़ें देखते हैं। जो अलायंस है ये प्रमोट करता है global development lead by women, okay. जो अलायंस है ये अडॉप्ट करता है ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिस को, sharing knowledge and making investment in women health, education and enterprise, okay. And जो कॉन्सेप्ट है ये अलायंस का, ये ओरिजिनेट हुआ है जी ट्वेंटी लीडर डिक्लेरेशन में, ओके। तो ये पॉइंट्स को आप कुछ नोट डाउन कर लीजिएगा, ओके। तो देखो Khelo India youth game fourth edition, right, CDS 2020 में पूछा गया है एंड CAPF 2023 में यूपीएससी ने आपसे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम पे क्वेश्चन पूछा है, राइट। तो इस साल जो 2024 का खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ था इसके बारे में हम कुछ चीजें पढ़ लेते हैं, okay. The sixth edition of Khelo India youth game कहाँ पे हुआ है? ये तमिलनाडु में हुआ है। तमिलनाडु के फोर सिटीज में हुआ है, Chennai, Trichy, Madurai and Coimbatore, okay. And Maharashtra ने टॉप किया है, राइट, 57 गोल्ड, 48 सिल्वर एंड इसका मॉस्कोट वीर मंगाई या फिर रानी वेलु नाचियार, ओके। तो इसे आप देख लीजिएगा। तो आप ये देखो रातले हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट, सबसे पहले ये कौन से स्टेट से कनेक्टेड है? ये है आपका जम्मू एंड कश्मीर से। उसके बाद ये कौन से रिवर के ऊपर बना है? ये चेनाब रिवर के ऊपर बन रहा है, ओके। सेकेंड थिंग देखो, चीजें ऐसे रिपीट होती है, राइट। आप देख सकते हैं क्वेश्चन सीएससी 1996 में यूपीएससी ने आपसे पूछा था एंड सेम CAPF 2013 में यूपीएससी ने आपसे आपके CAPF एग्जाम में पूछ लिया, राइट। ये सिर्फ एक क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूं, अगर आप अलग-अलग सब्जेक्ट के क्वेश्चंस उठाएंगे ना तो इसमें आपको बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट किए हुए मिल जाएंगे आपके वेरियस एग्जाम में, चाहे वो आप सीडीएस दे रहे हो, CAPF दे रहे हो या फिर NDA दे रहे हो, राइट। एंड अगर आप हमारे पेड ग्रुप में हैं, आपको पता होगा कि हम ऐसे सीएससी के 1996 के भी क्वेश्चंस को कवर किए हैं और सीडीएस 2005 के भी कुछ क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट है हमने उसे भी इंक्लूड किया है हमारे पेड ग्रुप में, राइट। आप देखो ये जो इरिगेशन प्रोजेक्ट है स्टेट है, ये आंध्र प्रदेश 2023 में ही क्वेश्चन आया हुआ है, तो आप इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताएंगे, ओके। तो देखो नेक्स्ट न्यूज है हमारी eighty first golden global award 2024, right.
देखो यूपीएससी ने आपके NDA के एग्जाम में पूछा है तो डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछ सकता है। तो किसको मिला है? ओपनहाइमर को मिला है। तो आप इससे नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, देखो फीफा, यूपीएससी फीफा से क्वेश्चन पूछता रहता है, राइट। आपके जैसे CDS हो गया, CDS 2023 में ही इस बार पूछा यूपीएससी ने आपसे। Okay, FIFA best men's player award किसको मिला है? मेसी को मिला है। एंड बेस्ट वुमेन प्लेयर किसको मिला है? एलेक्सिया को मिला है, राइट। तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, तो देखो स्कीम पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है, हमने ऊपर भी देखा था एंड अभी भी देखेंगे, राइट। चाहे NDA का एग्जाम हो, CAPF हो या फिर CDS हो, राइट। पृथ्वी विज्ञान, देखो सबसे पहले कौन से मिनिस्ट्री से कनेक्ट करता है? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस से कनेक्ट करता है, राइट। ये क्या है? कंप्रेहेंसिव स्कीम है that will address all the five component of the earth system, atmosphere, hydrosphere, geosphere, cryosphere and biosphere, enhancing the understanding of earth system science and delivering reliable, uh, service for the country. देखो इसको, ये जो स्कीम है, अगर ये चीज़ों को स्टडी करती है, पढ़ती है, समझती है, तो हमें एक बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी क्लाइमेट चेंज का होगा, हमें ओशन बिहेवियर के बारे में अच्छे से पता चलेगा, वेदर को फोरकास्ट कर सकते हैं हम, एंड एयर क्वालिटी को मेजर कर सकते हैं, राइट। तो, तो हम उसको एक बेटर करने के लिए स्टेप्स ले सकते हैं, राइट। तो ये स्कीम आपको अर्थ साइंस, अर्थ सिस्टम को अच्छे से समझने में बहुत हेल्प करेगी, राइट। देखो इस स्कीम के ही अंदर कुछ सब स्कीम है जो कि अभी ऑन गोइंग है, वो आती है, वो कौन-कौन सी है? अक्रॉस है, ओ स्मार्ट है, पेसर है, सेज है एंड आउटरीच है, राइट। अब आप ये देखो जो अक्रॉस है ये एटमॉस्फेयर एंड क्लाइमेट से कनेक्ट करता है, ओ स्मार्ट है वो ओशन सर्विस से हो गया, पेसर है पोलर साइंस लाइक अंटार्कटिक हो गया, क्रायोस्फीयर हो गया जो कि स्नो का एरिया होता है उसे आप कनेक्ट कर सकते हैं, हिमालय से कनेक्ट कर सकते हो, राइट। सेज हो गया, सिस्मोलॉजी हो गया, लाइक आप अर्थक्वेक देख सकते हो, research, education and training and outreach, right. तो ये कुछ इसकी फाइव स्कीम है जो कि इसके अंडर आती है, जो कि ऑन गोइंग है अभी। ओके, सो नेक्स्ट न्यूज है हमारी जापान लीड, वेट देखो जापान लीड एक्सट्रीज्म मिशन। सबसे पहले यूपीएससी आपसे पूछ सकता है कि जो एक्सट्रीज्म मिशन है वो कौन से कंट्री से कनेक्ट करता है, तो आपको पता होना चाहिए जापान कंट्री से कनेक्ट करता है, राइट। एंड ये जॉइंटली मिशन है किसका?
जैक्स का एंड नासा का, राइट। तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, ओके। तो नेक्स्ट न्यूज है Farsi as India's new classical language. अब देखो जो क्लासिकल लैंग्वेज है इस पे आपका गुजरात पीसीएस 2023 में ही क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following, which of the above has been declare as classical language, Sanskrit, Malayalam, Kannada, Telugu and Tamil. ये पांचों की पांचों क्या है, क्लासिकल लैंग्वेज है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका डी आ जाएगा, राइट। तो अभी तक 6 लैंग्वेज है जो कि क्लासिकल स्टेटस को, अ, एंजॉय करती है। कौन-कौन सी है? तमिल जो कि 2004 में क्लासिकल लैंग्वेज बनी थी, संस्कृत 2005, कन्नड़ 2008, तेलुगु 2008, मलयालम 2013 एंड उड़ीसा 2014, राइट। उसके बाद देखो, in addition to these classical language, Pali, Persian and Prakrit and their work of literature are to be preserve according to Indian national education policy, right. तो जो पाली, पर्शियन एंड प्राकृत है, लाइक जो फारसी है, ये भी आपकी क्लासिकल लैंग्वेज हो सकती है, ओके। सो नेक्स्ट न्यूज है हमारी, Jammu and Kashmir become first UT to implement PM Vishwakarma Yojana, right. अब देखो ये जो स्कीम है ये किसके लिए है? The scheme is design to uplift traditional aircraft and craft people engaged in various occupation like blacksmith, goldsmith, pottery and carpenter, okay. तो देखो इनके लिए ये स्कीम है, राइट। एंड देखो ये सेंट्रली सेक्टर्ड स्कीम है, fully funded by government of India. तभी जब सेक्टर है तभी तो ये fully funded by government of India. मैंने आपको पहले ही डिफरेंस बता दिया सेक्टर एंड स्पॉन्सर्ड में क्या डिफरेंस होता है, ओके। तो आप ऊपर एक बार देख लीजिएगा अगर आप कंफ्यूज हो रहे होगे तो, ओके। एंड ये कौन सी मिनिस्ट्री से कनेक्ट करती है? एमएसएमई, ओके। तो ये पॉइंट्स आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ओके। पीएम जनमन देखो किससे कनेक्ट करेगा, ये करेगा benefit every member of tribal community, okay, from government scheme, right. PM Janman was launch for social economic welfare of PVTG, right. And जो पीएम जनमन है इसका बजट कितना है, इसका 24 सीआर रुपीज है, ओके। तो ये पॉइंट्स को आप देख लीजिएगा, ये ट्राइबल कम्युनिटी के लिए है, ओके। तो नेक्स्ट न्यूज है, Australian David Warner announce retirement from one day international cricket, right. CAPF 2018 में आपसे क्वेश्चन पूछा था, who among the following cricketer has announce his retirement from international cricket in May 2018। इस साल क्या पता यूपीएससी आपसे पूछ ले, तो याद रखना डेविड वार्नर किस कंट्री से कनेक्ट करता है, ऑस्ट्रेलिया से कनेक्ट करते हैं, राइट। एंड इन्होंने अनाउंस किया retirement from one day international cricket, okay.
देखो, कोई भी इंपॉर्टेंट पर्सन होता है, अगर उनकी डेथ हो जाती है ना तो यूपीएससी आपके एग्जाम में पूछ सकता है, जैसे कि आपके एनडी में पूछा गया है, CDS में पूछा गया है, राइट। तो जो क्लासिकल सिंगर थी प्रभा आत्रे, उनकी डेथ हो गई है, एंड जो उर्दू पोएट मुनव्वर राना, उनकी भी डेथ हो गई है, राइट। तो आप उनके बारे में यहाँ से कुछ चीज़ें पढ़ लीजिएगा, राइट। देखो मिलिट्री एक्सरसाइज यूपीएससी यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछते हैं, जैसे NDA हो गया, CDS हो गया, CAPF हो गया, आपके एग्जाम में आते रहते हैं, राइट। एंड देखो अब यूपीएससी आपसे ना ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है, राइट, दे देगा एक्सरसाइज एंड पूछ लेगा कौन से कंट्री के बीच में हुई है। चलिए कुछ एक्सरसाइज हम देखते हैं जो कि जनवरी मंथ में आपके न्यूज़ में थी, ओके। डेजर्ट साइक्लोन, देखो ये इंडिया एंड यूएई के बीच में हुआ था, कहाँ? राजस्थान में हुआ था, राइट। एंड एक्सरसाइज साइक्लोन, देखो ये दोनों अलग है, ठीक है, desert cyclone and exercise cyclone अलग है, तो कंफ्यूज मत होना, ये इंडिया एंड इजिप्ट के बीच में हुआ है, राइट। एंड देखो जो एक्सरसाइज खंजर है ये कहाँ? हिमाचल प्रदेश में हुआ है, इंडिया एंड कजाकिस्तान के बीच में, ओके। एंड एक्सरसाइज अयुथया ये इंडिया एंड थाईलैंड के बीच में फर्स्ट टाइम ये नेवल एक्सरसाइज हुआ है, ठीक, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, ओके। देखो India and Japan coast guard के बीच में कौन सी एक्सरसाइज हुई है? Sahyog Kijin, okay. And Indian Navy P eighty one aircraft reach exercise sea dragon 24। अगर यूपीएससी आपसे पूछता है सर्वत्र क्या है, तो याद रखना है Indian army mobile bridge system है, राइट, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो नेक्स्ट न्यूज़ है, ministry of electronic and information technology ने लॉन्च किया है EdNet, India's AI portal for providing service to education institution, right. देखो जो एडनेट है, India is a not for profit society dedicated to providing internet service for Indian education and research sectors, right. हमने पहले देखा है कौन सी मिनिस्ट्री से कनेक्ट करती है, ministry of electronic and information technology, right. And देखो जो इसमें जो ये होगा, लाइक डोमेन नेम होगा, ये ए सी डॉट इन हो गया, ई डी यू डॉट इन हो गया, राइट। तो आप ये चीज़ें देख लीजिएगा, ओके। देखो C D S two two thousand twenty three में ही यूपीएससी ने आपसे ऑपरेशन सद्भावना इन लद्दाख पे क्वेश्चन पूछा है, राइट। तो देखो इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया है ऑपरे-, operation Sarvashakti to eliminate terrorist, तो नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, राइट। जीआई टैग, चाहे CAPF हो या फिर NDA या फिर CDS, जीआई टैग पे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो red ant chutney of Odisha receive GI tag, okay.
Statue of Peace is situated in which state of India? देखो यूपी पीसीएस 2021 का ये क्वेश्चन है। अब देखो ऐसे क्वेश्चन ना आपके CDS या फिर CAPF एग्जाम में यूपीएससी पूछ सकता है, राइट। देखो स्टैच्यू ऑफ सोशल जस्टिस सबसे पहले किससे कनेक्ट है? ये doctor B R Ambedkar sir से कनेक्ट है, राइट। यानी कौन से स्टेट में है? ये है आंध्र प्रदेश में, तो याद रखना, ठीक है। एंड आप गूगल करिए एंड मुझे बताइए स्टैच्यू ऑफ पीस के बारे में, ओके। देखो छोटी सी न्यूज़ है, फर्स्ट साइक्लोन ऑफ 2024 क्या है? अल्वारो। साइक्लोन पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछता ही रहता है, राइट। तो नेक्स्ट न्यूज़ है Drishti 10। It is an indigenously manufactured unmanned aerial vehicle UAV है। डेवलप किसने किया? अडानी डिफेंस एरोस्पेस ने किया है। इसमें आईएसआर प्लेटफॉर्म है with 36 hour endurance and 450 KG payload capacity है। It is an all weather military platform which has clearance to fly in both segregated and unsegregated airspace, right? And इसमें एडवांस कम्युनिकेशन सिस्टम है, ओके। तो कुछ पॉइंट्स हैं, आप देख लीजिएगा। तो नेक्स्ट न्यूज़ है Cameroon launch world first routine malaria vaccine campaign, okay. तो जो मलेरिया डिसीज है ये cause by plasmodium parasite and ये मोस्टली ट्रांसमिट होता है by the bite of infected female Anopheles mosquito, okay. तो ये चीज़ें आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो ये कुछ हमारे शॉर्ट न्यूज़ है, तो इसे हम देखते हैं। India to chair UNESCO World Heritage Committee and host 46 session 2024। तो गुजरात ने सेट किया है रिकॉर्ड मास सूर्य नमस्कार करके, ओके। छत्तीसगढ़ ने लॉन्च किया है Ramlala Darshan scheme free pilgrim to Ayodhya Dham, तो इंपॉर्टेंट है, देख लेना। Mamata Banerjee launch Yogyashree for S C S T S C S T student in West Bengal. The initiative aim to provide free training for scheduled caste and scheduled tribes student in West Bengal, okay. Ninth edition of India International Science Festival कहाँ होता है? फरीदाबाद में हो रहा है। इसका थीम क्या है? Science and technology public outreach in Amritkal, okay. Preeti ma'am become first women Subedar in Indian Army, okay. So कुछ और न्यूज़ है, देखिए। नासा जूनो स्पेसक्राफ्ट, देखो सबसे पहला यूपीएससी यही क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि जो जूनो स्पेसक्राफ्ट है वो किसका है? वो तो वो नासा से कनेक्ट करता है, राइट। ये क्लोज गया था किसके? जुपिटर के, जुपिटर के मून के, ठीक है, एलो।
माइक्रोसॉफ्ट एआई ओडिसी, देखो जो माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया है AI Odyssey in India, a program aim to train 1 lakh developers in, in the latest AI technology, right. और ये इसका फीचर होगा कहाँ, 2 लेवल्स में। Okay, Praggnanandhaa surpass Viswanathan Anand to become India's number 1 chess player. Swachh Survekshan award 2023 का टाइटल किसको मिला है? इंदौर एंड सूरत को मिला है, राइट। एंड देखो जो इंडिया बीच गेम 2024 हुआ है वो कहाँ हुआ है? डीयू में हुआ है। एंड मध्य प्रदेश ने इसे टॉप किया है 18 मेडल्स के साथ, including 7 gold. Okay, former Bihar CM Karpoori Thakur awarded Bharat Ratna, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 ये किसको मिला है? ये मिला है इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश को। Okay, and India longest sea bridge क्या है? अटल सेतु है, ठीक है। Mumbai trans harbour link officially known as Atal Setu. Okay, and अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। एंड अगर आपको करंट अफेयर के एमसीक्यू एंड जीएस सब्जेक्ट के PYQs अटेम्प्ट करने हैं तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी जाएगी। Okay, thank you guys, best of luck.